हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करते हैं एक दूसरे तरह के search algorithm की। Linear search algorithm तो हम लोग पिछले वीडियोस में पढ़ चुके हैं। आज हम लोग बात करते हैं Binary Search की। तो देखिए, Binary Search में क्या होता है कि मान लीजिए हमने कहा से सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका हम आज का जो टॉपिक है वो लिखते हैं Binary Search. ठीक है, इसमें क्या है आपका कि suppose data is an array which is sorted in increasing numerical order और इक्विवेलेंटली अल्फाबेटिकली। ठीक है, डाटा क्या है, डाटा कोई हमारे पास array है which is sorted in increasing numerical order और alphabetically. Then there is an extremely efficient searching algorithm called binary search which can be used to find the location LOC of a given item of information in data. तो पहली चीज़ तो ये ध्यान रखिएगा कि ये जो डाटा जो है हमारे पास array, उसमें क्या है कि अगर आपको Binary Search लगाना है तो ये जो array है ये सॉर्टेड ऑर्डर में होनी चाहिए, सॉर्टेड ऑर्डर में। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, चाहे आपका इंक्रीजिंग ऑर्डर में सॉर्टेड हो, चाहे डिक्रीजिंग में हो, चाहे अल्फाबेटिकली हो, मतलब जब सॉर्टेड होगा उसके बाद अल्फा अल्फाबेटिकली। ठीक है, तो जब array जो है सॉर्टेड ऑर्डर में रहेगी तभी हम Binary Search Algorithm लगा सकते हैं किसी भी आइटम की लोकेशन को फाइंड आउट करने के लिए। अब इसमें इसका बेसिक आइडिया डिस्कस करने से पहले एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी कि आपको एक जनरल आइडिया आइडिया रहना चाहिए about this algorithm by means of an idealized version of a familiar everyday example. ठीक है, तो algorithm की टेक्निकलिटी में घुसने से पहले आप क्या कीजिए, एक नॉर्मल एग्जाम्पल आप ले लीजिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल सबसे आसान चीज़ है इसको समझने के लिए, आप ले लीजिए टेलीफोन डायरेक्टरी। टेलीफोन डायरेक्टरी, ठीक है, टेलीफोन डायरेक्टरी में क्या होता है कि मान लीजिए हमें कोई उसमें अंदर कोई नाम ढूंढना है, तो ऑब्वियस सी बात है कि उसमें Linear Search कोई नहीं परफॉर्म करता है।
बल्कि इसकी जगह आदमी क्या करता है, one opens the directory in the middle to determine which half contains the name begin sort, then one opens that half in the middle to determine which quarter of the directory contains the name, then again they open the quarter of the middle कि अब कहाँ पे सेंड कर रहा है, एंड सो ऑन। तो eventually one finds the location of the name. Since one is reducing very quickly the number of possible locations for it in the directory. तो जैसे डायरेक्टरी में आप क्या करते हैं, जब कोई आपको नाम ढूंढना होता है तो ऐसा नहीं कि आप पहले पेज से शुरू करते हैं। जनरली मान लीजिए आप रैंडमली जो आप उसको हाफ पार्ट में कर लेते हैं, फिर आप देखते हैं इस पार्ट में नाम है कि इस पार्ट में नाम है, मान लीजिए इसमें है, फिर आप इसको दो टुकड़े में कर लेते हैं कि फिर आप देखते हैं इस पार्ट में नाम आ रहा है कि इस पार्ट में नाम आ रहा है, अगर इसमें आ रहा है तो फिर आप इसको दो टुकड़े करते हैं, ठीक है। तो ऐसे करते हुए आप अल्टीमेटली अपने आइटम पे पहुँच जाते हैं, ठीक। यही कॉन्सेप्ट Binary Search में भी लगाया जाता है। The binary search algorithm applied to our array data work as follows. अब जो हम Binary Search लगाएँगे अपने डाटा array में, वो कैसे काम करेगा? During each stage of our algorithm our search for item is reduced to a segment of elements of data. ठीक है, मतलब जिस आइटम को हम सर्च कर रहे हैं वो एलिमेंट ऑफ डाटा को सर्च करेगा। या इसमें आप एक काम कीजिए कि पहले मैं इसको technically समझाऊं, उससे पहले आप एग्जाम्पल से समझ लीजिए। फॉर एग्जाम्पल आप ये समझ लीजिए, आपको ज़्यादा आसान पड़ेगा कि मान लीजिए हमारे पास कोई लिस्ट है सॉर्टेड ऑर्डर की, मान लीजिए दो, पाँच, आठ, ग्यारह, पंद्रह, बत्तीस, चालीस से अड़तालीस, चौवन से सेवेंटी, ये है हमारे पास। अब मान लीजिए हमें इसमें फाइंड आउट करना है, से सपोज कीजिए कोई नंबर ले लीजिए आप, मान लीजिए हमें फाइव फाइंड आउट करना है, तो हम क्या करेंगे कि पहले हम इसको मान लीजिए आधा कर देते हैं, ठीक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ है, तो मान लीजिए हमने इसके दो टुकड़े इसमें किया और ये किया। अब इस फाइव को हम देखेंगे, फाइव हमारा इसमें है कि इसमें है, तो जब हम देखेंगे इसमें है तो इधर का ये बेकार हो जाएगा। फिर इसको हमने दो पार्ट किया, यहाँ रह गया टू फाइव और यहाँ रह गया आठ और ग्यारह। फिर हमने देखा फाइव किसमें है, इसमें है, तो फिर ये हमारा बेकार हो गया। फिर यहाँ पे हमने इसको अलग किया टू और फाइव, फिर हमें फाइव ढूंढना है, यहाँ पे हमें फाइव मिल जाएगा। तो इस तरह से लिस्ट को हम आधी करते, आधी आधी करते करते हम इसको आसानी से ढूंढ लेंगे। यही कॉन्सेप्ट काम करता है Binary search algorithm में। ठीक, अब इस चीज़ को हम लैंग्वेज से आपको लिख के बताते हैं कि देखिए during each stage of our algorithm our search for item. अब इसमें आप ये समझ लीजिए कि क्या-क्या दिया है और अब क्या हम algorithm लिखने जा रहे हैं। डाटा हमारे पास एक सॉर्टेड array दिया हुआ है, हमने कहा ए सॉर्टेड array, ठीक। आइटम वो डाटा वैल्यू है जो हमें ढूंढनी है और ढूंढ के इसकी जो भी हमको लोकेशन मिलेगी वहाँ पे हमको एलओसी में स्टोर कर देना है। ठीक, बाकी जो हम यूज़ करेंगे, पहला एलिमेंट जो होगा उसके लिए हम बिगिनिंग के लिए बीईजी यूज़ करेंगे, जो लास्ट एलिमेंट होगा उसके लिए हम ई एन डी यूज़ करेंगे, फिर आगे ज़रूरत पड़ेगी मिड वैल्यू की तो हम मिड वैल्यू के लिए मिड यूज़ करेंगे एंड सो ऑन। ठीक, ये चीज़ें हम अभी यूज़ करेंगे आपको algorithm में समझाने में। अब इसमें क्या होगा कि during each stage of our algorithm our search for item is reduced to a segment of elements of data. ठीक है, अब मान लीजिए हमारे पास कोई डेटा एलिमेंट्स ऐसे है, हमने लिखा डेटा, ये लिखा हमने बिगनिंग, फिर हमने लिखा डेटा, फिर हमने लिखा बिगनिंग प्लस वन, फिर हमने लिखा डेटा बिगनिंग प्लस टू। ठीक है, ऐसे ही करते करते ये लास्ट में आ जाएगा डेटा और एंड। ठीक, अब इसमें हम क्या करेंगे कि मान लीजिए वेरिएबल्स बिगनिंग और एंड जो है denote respectively the beginning and end location of the segment under consideration. The algorithm compares item with the middle term. तो पहले हमें मिडिल टर्म निकालना होगा, तो मिड इक्वल टू हम इस तरह निकालेंगे, mid equal to I N T, यहाँ पे हो जाएगा beginning plus end by two. ठीक है, ये हो गया। अब इसमें क्या होगा कि we use integer a for the integer value of a. If data mid is equal to item then the search is successful. अब मान लीजिए मिड निकालने के बाद मान लीजिए हमारे पास डाटा मिड जो है वही आइटम है, तो फिर तो हमें ये आइटम मिल गया, तो हमने लिख दिया सर्च इज सक्सेसफुल, ठीक, फिर आगे कहीं नहीं जाना है। और हम जो हमें लोकेशन इसकी देनी थी, हम जो मिड की वैल्यू है हम लिख देंगे L O C equal to mid, यानी उसकी लोकेशन हमें पता चल गई और हमारा काम पूरा हो गया। अदरवाइज तो अदर अगर ऐसा नहीं है मिड वैल्यू तो फिर यहाँ, यहाँ से दो पार्ट हो सकते हैं, ठीक है। <coughs> अगर ऐसा नहीं है तो दो पार्ट हो गए यहाँ से। क्या अगर आइटम जो है हमारा वो छोटा है किससे, डाटा मिड से, तो यानी लेफ्ट वाले पार्ट में होगा आइटम, ठीक, तो क्या होगा, then item can appear on the left part only, यानी अब बाकी का राइट का पार्ट बेकार हो गया। तो यानी अब आपके काम की जो लिस्ट रह गई वो रह गई डाटा बिगिनिंग से लेकर और कहाँ तक, फिर ये हो गया आपका डाटा बिगिनिंग प्लस वन हो गया, फिर ये हो गया आपका डाटा मिड माइनस वन तक, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारा एंड एलिमेंट था उसको हमने अब सेट कर दिया मिड माइनस वन, ठीक, और फिर से वही binary and begin searching again, ठीक। अब आ जाइए सेकंड, मान लीजिए आइटम अगर ज़्यादा है तो फिर लेफ्ट वाली लिस्ट बेकार हो जाएगी, राइट वाली बचेगी। तो if item is greater than data तो क्या होगा, इसका मतलब item will appear on the right part only, ठीक। तो यानी कि अब हमारे जो मतलब का हो गया वो हो गया डाटा मिड प्लस वन, फिर data mid plus two, data mid plus three, और कहाँ तक जाएगा, डाटा एंड तक, <coughs> डाटा एंड तक। और यानी कि हम क्या करेंगे, वी सेट बिगनिंग हम ले लेंगे कहाँ से, बिगनिंग हम लेंगे अब मिड प्लस वन से, ठीक है, और and begin searching again, फिर वही काम शुरू कर देंगे, ठीक है। तो ये इसका बेसिक कॉन्सेप्ट होता है Binary Search का कि initially we begin with the entire array, we begin with beg equal to 1 and end equal to मान लीजिए एन, बेग हो गया लोअर बाउंड, एंड हो गया upper bound. If item is not in data then eventually we obtain end is less than beg. This condition signals that the search is unsuccessful and in such case we assign LOC equal to null. मतलब हमने पूरी लिस्ट ढूंढ मारी और अगर हमें आइटम नहीं मिला तो LOC को हम क्या असाइन कर देंगे, नल असाइन कर देंगे। Here null is a value that lies outside the set of indices of data. ठीक, तो इस तरह से ये बेसिक कॉन्सेप्ट है Binary Search Algorithm का। अब algorithm कैसे लिखी जाती है, कैसे स्टेप बाय उसका रिप्रेजेंटेशन होता है, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में algorithm लिख के आपको बताएँगे और उसके बाद कुछ सॉल्व एग्जाम्पल भी करेंगे। तो आई होप कि आज का लेक्चर आपको बढ़िया लगा होगा। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.